करीब एक महीने के लंबे अंतराल के बाद लाहौल घाटी में एक बार फिर से एचआरटीसी की बस सेवा शुरू होगी। बस सेवा शुरू करने से जुड़ी सभी औपचारिकताएँ यहाँ पूरी कर ली गई हैं। उपायुक्त lahualspiti राहुल कुमार ने बुधवार को खुद केलंग उदयपुर सड़क मार्ग का निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान उपायुक्त ने सड़क को बसों की आवाजाही के लिए उपयुक्त पाया है। उपायुक्त ने कहा कि दो दिन के भीतर केलंग कुल्लू, केलंग उदयपुर और केलंग दारचा के बीच बसों की आवाजाही शुरू होगी। उन्होंने कहा कि आरएम केलंग को भी इस बारे में आदेश दिए गए हैं। उन्होंने कहा कि घाटी के लोग जिला प्रशासन और निगम से बस सेवा शुरू करने की मांग कर रहे हैं। जनता की शिकायत थी कि बस सुविधा न मिलने से उन्हें भारी भरकम किराया अदा कर टैक्सियों में सफर करना पड़ रहा है, लेकिन अब जल्द ही लोगों को बस सुविधा उपलब्ध होगी।
आज मैंने इंस्पेक्शन किया, हमारा जो केलोंग और उदयपुर का जो रोड है वो बस चलने के लिए काफ़ी सही है। तो एक दो दिन में मनाली टू केलोंग, केलोंग उदयपुर का जो बस सेवा है वो स्टार्ट हो जाएगी। मैंने R M H R T C से भी रिक्वेस्ट किया है इसको जल्द से जल्द स्टार्ट कर दिया, तो विद इन अ डे एक और एक या दो दिन में ये बस सेवा स्टार्ट हो जानी चाहिए।
बता दें कि पिछले दिनों हुई भारी बर्फबारी के कारण 18 फरवरी से घाटी के भीतर और अटल टनल से होकर केलंग कुल्लू के बीच बस सेवा बंद है। मौसम खुलने के बाद बीआरओ 70 और चौरानवे आरसीसी ने बर्फ हटाकर सड़कों को खोल दिया है।